Hi everyone, welcome back to my new video. मैं हूं munish mehta। कैसे हो आप सब? उम्मीद आप सभी ठीक होंगे। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एडोब एनिमेट में MP3 इंपोर्ट होता है या नहीं होता है। अगर होता है तो कौन सा फॉर्मेट यहाँ पे इंपोर्ट होता है। तो यहाँ पे देखोगे ऑलरेडी मैंने एक फाइल ओपन करके रखा हूँ, यहाँ पे मैं वॉइस ओवर लाऊंगा। तो गाइज आपको पहले बता दूं, ये बात मैं बहुत बार बता देता हूँ, लेकिन आप नए होते हैं तो आप ही को समझाने के लिए मैं छोटे छोटे वीडियो लाता रहता हूँ, जो बिल्कुल ही बिगनर्स वाले वीडियो रहते हैं। तो अगर आप बिगनर्स हो तो वीडियो को पूरा देखना, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है ये वीडियो।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलना, ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही फ्री रहता है, आपके सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो को बनाने के लिए।
तो यहाँ पे मैंने ये फाइल खोल के रखी है, यहाँ पे मैं कोई वॉइस ओवर लाता हूँ तो यहाँ पे देखोगे मेरे पास ये वॉइस ओवर है, ये MP3 है। एक बार राइट क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑन कर दिया, यहाँ पे देखोगे MP3 है ये। तो ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, पहले तो मैं यहाँ पे अपने फाइल को ओपन करूँगा, सीधा फाइल पे चले जाऊँगा, इंपोर्ट टू यहाँ पे लाइब्रेरी कर दूंगा और इसको सीधा मेरे पास ये वाला MP3 है, इसको ओपन कर देता हूँ। जैसे ही ओपन करता है ये लिख के आता है, यानी कि ये ओपन नहीं हो रहा है। और दूसरा तरीका और बताता हूँ, तो मैंने क्या करना है, यहाँ से ये वाले वॉइस ओवर को उठा के सीधा अपना एनिमेट पे आया, यहाँ पे आके मैं छोड़ देता हूँ। जैसे छोड़ देता हूँ फिर भी ये आता है, यानी कि MP3 ला नहीं रहा है। एक्चुअली में गाइज यहाँ पे क्या होता है, MP3 नहीं आता, यहाँ पे WAV Format WAV Format आता है, जो कि मैं हमेशा बताता रहता हूँ आपको, पर ये बिगनर्स वाले वीडियो तो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ फिर से। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें WAV Format में इसको कन्वर्ट करना। अपने पास दो रास्ते हैं, या तो आप गूगल पे जाइए, मैं यहाँ पे गूगल पे चला गया, यहाँ पे चला गया गूगल पे, और यहाँ पे मैंने लिखना है MP3 to wave convert, यहाँ पे कन्वर्टर यहाँ पे लिखा, तो फर्स्ट वाले लिंक पे मैंने क्लिक कर दिया और मेरे पास ऐसा खुल के आता है। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट जो फाइल पे चला जा चला गया और यहाँ पे डेस्कटॉप पे आया, और डेस्कटॉप पे आने के बाद मैंने जो WAV MP3 लिखा है इसको मैंने व्यू MP3 किया, इसको मैंने ओपन कर देना। यहाँ पे ये ओपन हो जाती है। जैसे ही यहाँ पे ये ओपन होती है तो आपको यहाँ पे कन्वर्ट करना है, आपको उसको कन्वर्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। यहाँ पे वेटिंग लिख रहा है, ये पूरा कन्वर्ट होने के बाद आपको डाउनलोड करने के लिए बोल देगा, यहाँ पे डाउनलोड कर देना है। तो यहाँ पे आ गया डाउनलोड का ऑप्शन। तो जैसे मैंने इसको डाउनलोड कर देना तो यहाँ पे देखोगे डाउनलोड हो रहा है, यानी कि ये MP3 से कन्वर्ट हो गया वेव में। ठीक है, ये आप ऑनलाइन ऐसा कर सकते हैं अगर आप करना चाहो तो। ठीक है, अगर आपके पास कोई सॉफ्टवेयर नहीं है ऐसा करने के लिए, तो ये पूरा कन्वर्ट हो चुका है, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। आप ये यहाँ पे शो इनटू फोल्डर देखोगे तो यहाँ पे ये आ चुका है, तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको यूज़ करके दिखाऊंगा, सीधा इसको उठा के यहाँ पे लाता हूँ तो यहाँ पे देखोगे जैसे छोड़ूंगा तो ऊपर यहाँ पे वॉइस ओवर आ जाएगा। थोड़ा सा वेट कीजिए तो देखो पूरा वॉइस ओवर यहाँ पे आ चुका है। और आप चाहो तो यहाँ पे अगर मैं इसको कंट्रोल यहाँ पे जेड करता हूँ, आप चाहो तो इसको यहाँ से इंपोर्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे जाओगे तो इस पे लाइब्रेरी में जाके यहाँ पे कहाँ पे आया होगा, डाउनलोड पे आया होगा, तो यहाँ पे ये WAV Format है, इसको ओपन करूँगा तो तब भी ये यहाँ पे नहीं आता। जब भी आप लाइब्रेरी में library to import to library करते हैं ना, तो यहाँ पे जाना पड़ता है आपको लाइब्रेरी में, तो ये यहाँ पे आ जाता है। यहाँ पे देखोगे वॉइस ओवर यहाँ पे आया, इसको आप ड्रैग करके फिर बीच में लाना होता है। इसको मैंने यहाँ पे ड्रैग करके यहाँ पे छोड़ दिया, एक बार यहाँ पे छोड़ता हूँ तो ये यहाँ पे आ जाएगा।
थोड़ा सा वेट करना। तो यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरह आपको यहाँ पे जब आप यहाँ पे इंपोर्ट टू लाइब्रेरी करोगे तो यहाँ से उठा के फिर यहाँ पे छोड़ना पड़ता है। और दूसरा, अगर आपको कोई भी मतलब जो MP3 उसको कन्वर्ट करना है तो आपको उसको प्रीमियर प्रो में भी कन्वर्ट कर सकते हो। यहाँ पे देखोगे एडोब प्रीमियर प्रो मैंने ओपन करके रखा है। आप क्या करोगे, इसी को उठाओगे एडोब प्रीमियर प्रो में ले जाओगे MP3 को। यहाँ पे ले जाने के बाद आप क्या करोगे, नॉर्मली इसको एक्सपोर्ट कर लोगे। एक्सपोर्ट करने के लिए मैं सीधा कंट्रोल एम भी कर सकता हूँ, या फिर फाइल में जाके यहाँ पे फाइल में जाना, नीचे इंपोर्ट में जाना, इंपोर्ट टू ये मीडिया लिखा होता है, कंट्रोल एम डायरेक्ट है, मतलब डायरेक्टली जैसे हम MP3 निकालते हैं ना वैसा। तो यहाँ पे ये MP3 है। तो मैंने क्या करना, पहले यहाँ पे फॉर्मेट में जाना, यहाँ पे लिखा WAV Format, इसको WAV Format में कन्वर्ट कर दिया। सीधा इसको जो भी लोकेशन देना है आपको, जैसे कि आपने डेस्कटॉप पे दे दिया तो सीधा आपने इसको सेव कर लेना और सीधा इंपोर्ट कर लेना। इंपोर्ट में ये वेव में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे भी आप कन्वर्ट कर सकते हैं एडोब प्रीमियर प्रो का ही, जबकि हम यहाँ पे पूरा बैकग्राउंड म्यूजिक लगाते हैं तो यहाँ पे भी आप कन्वर्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोनों मैंने बता दिया आपको किस तरह हम वॉइस ओवर को यहाँ पे कन्वर्ट करते हैं, तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। आप कोई भी कार्टून स्टोरी बना रहे हैं और आपको दिक्कत हो रहा है इंपोर्ट करने में।